इंडियन हाउस होल्ड में तीन टाइम की मील और उनके साथ यूज़ होने वाले बर्तन, सिंक हर टाइम बर्तनों से भरा ही रहता है तो मन करता है कि काश चुटकी बजाते ही ये सारे गायब हो जाएँ।
Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो जो कि मुझे पिछले छह महीने से आ रहा था। ये था डिशवॉशर का रिव्यू कि मैंने कौन सा डिशवॉशर लिया है, किस तरह का वो काम कर रहा है या मेरा एक्सपीरियंस उसके साथ में कैसा है। बट मैं काफी टाइम लेने के बाद ये वीडियो बना रही हूँ ताकि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ कि मुझे क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी या मुझे क्या उससे फायदे हुए। तो उम्मीद करती हूँ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहेगा, आपको पसंद आएगा। अगर पसंद आता है ये वीडियो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को subscribe करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
मैं जो डिशवॉशर यूज़ कर रही हूँ वो है एलजी का 14 प्लेस सेटिंग डिशवॉशर, जिसका मॉडल नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं। जब भी आप डिशवॉशर इंस्टॉल कराएं तो कुछ बातों का ध्यान रखें। सबसे पहला तो कि डिशवॉशर जहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है उसके बगल में ही सिंक होना चाहिए ताकि आप बर्तन ईजिली डाल पाएँ। साथ ही इसकी डायमेंशन चेक करना बहुत ज़रूरी है, हाइट विड्थ कितनी है उस हिसाब से स्पेस बनाएं। साथ ही फ्रंट में भी स्पेस होना चाहिए ताकि जब आप उसका डोर खोलें बर्तनों को लोड और निकालने में भी आपको आसानी रहे। डिशवॉशर के बैक में आप दो पाइप देख रहे हैं, तो ये दो पाइप यूज़ होते हैं पानी को इन और आउट करने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक टैप की आपको ज़रूरत होगी, साथ ही दूसरे पाइप के लिए एक ड्रेनेज होल। तो ये दो बेसिक चीज़ें हैं जो कि आपके पास होनी ही चाहिए जहाँ पर आप डिशवॉशर इंस्टॉल कर रहे हैं। इस तरह से आपका पानी इधर उधर नहीं जाएगा, ड्रेनेज होल में डायरेक्ट जाएगा, तो आपका कुछ भी बाहर कैबिनेट वगैरह गीली नहीं होंगी। इसके साथ ही एक पावर प्लग की ज़रूरत होती है जिसे आप डिशवॉशर के पीछे या फिर साइड में कहीं पर दे सकते हैं। तो मैंने बिल्कुल पीछे इसके दिया हुआ है, जो प्लग किया हुआ है जहाँ पे डिशवॉशर, वो मैं आपको नहीं दिखा पाऊंगी, बट इसका जो ऑन ऑफ का बटन है वो मैंने साइड में रखा हुआ है ताकि इसको ऑपरेट करना ईजी रहे। ऑन मैंने कर दिया है तो आप ये डिस्प्ले पैनल देख सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले ऑटो है जो कि ऑटोमेटिक फंक्शन है इसका। इसके बाद इसमें इंटेंसिव का है, डेलिकेट का है, रिफ्रेश का है, इको, टर्बो, डाउनलोड साइकिल है और उसके बाद यहाँ पर ये कुछ ब्लिंक करते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं। ये इंडिकेटर है जब इसमें रिंसेट या सॉल्ट कम हो जाता है। इसके बाद यहाँ पर ड्यूअल जोन है। इसके बाद हाफ लोड में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। डेलिकेट है तो आप बहुत ही जो डेलिकेट आपकी क्रॉकरी वगैरह है उसको क्लीन करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। रिफ्रेश का यूज़ आप जस्ट अपने बर्तनों को सैनिटाइज और थोड़ा सा डस्ट हटाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसमें तो डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन आप इसमें से चूज़ कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पे टर्बो ऑन हुआ है।
टर्बो सेटिंग में आप यहाँ पे टाइम देख रहे हैं वन आवर फोर्टी मिनट का है, लेकिन टर्बो का जो टाइमिंग है वो फिफ्टी नाइन मिनट का है। यहाँ पर इसके साथ आप एक्स्ट्रा भी कुछ चूज़ कर सकते हैं, जैसे कि एक्स्ट्रा ड्राई का ऑप्शन यहाँ पे चूज़ किया गया है, यानी कि आपको बर्तन बिल्कुल ड्राई चाहिए तो आप ये यूज़ कर सकते हैं, हाई टेम्परेचर यूज़ कर सकते हैं, स्टीम यूज़ कर सकते हैं, एनर्जी सेवर का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं, तो आपका टाइम उस हिसाब से कम और ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने ये दोनों ही सेटिंग हटा दी हैं, जस्ट टर्बो मैंने रखा है और ये टर्बो पर 59 मिनट में बर्तन मेरे हो जाते हैं। नॉर्मली मैं इसी फंक्शन को यूज़ करती हूँ और डिपेंड करता है कि आपके बर्तन किस तरह के हैं, उस तरह से आप मैनुअली ये चीज़ें सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप चाहते हैं कि टर्बो पे आप हाई टेम्परेचर यूज़ करें तो आपका टाइम यहाँ पर वन आवर सेवन मिनट्स हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपनी सेटिंग को मैनुअली ऑपरेट कर सकते हैं। इसके बाद आपको स्टार्ट का बटन ऑन करना है और आपका साइकिल शुरू हो जाएगा। तो ये आपको मैं दिखा रही हूँ उसका ओपन करने के बाद। तो इस तरह का स्टेनलेस स्टील की बॉडी है इसके अंदर और यहाँ पर साइड में आपको ये डिटर्जेंट वगैरह के लिए स्पेस मिल जाएगा। नीचे जो होल है वो स्टीम के लिए हैं, क्योंकि इसमें एक्स्ट्रा स्टीम वाला ऑप्शन था, इसीलिए मैंने इसे परचेज़ किया था। और कोविड के टाइम पे हमें सैनिटाइजेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही थी, तो इस वजह से मैंने ये वाला डिश वॉशर चूज़ किया। इसकी जो ब्लेड है उसमें भी स्टीम वाला ऑप्शन है, जो स्टेनलेस स्टील की आपको दिख रही हैं कवर के साथ में, वहाँ से स्टीम निकलती है, साथ ही पानी भी वहीं से निकलता है। और इसके साथ जो अलग से ये दिए हुए हैं विंग्स इसकी, इसमें भी सारी विंग्स में से पानी निकलता है और वही बर्तनों को क्लीन करने का काम करता है। तो नीचे ये फोर आर्म्स दी हुई हैं और ऊपर इसकी टू आर्म्स रहती हैं और यही रोटेट होती हैं और बर्तनों को क्लीन करने में हेल्प करती हैं। यहाँ पर जो ये स्पाइक देख रहे हैं आप, ये फोल्डेबल हैं, यानी कि जब आपको प्लेट्स रखनी है तो इस स्पाइक को ओपन कर लीजिए और जब आपको कोई बर्तन रखने हैं बड़े तो उनको आप फोल्ड कर दें, उनके ऊपर आप बर्तन को अपसाइड डाउन रख सकते हैं। इन स्पाइक को भी आप थोड़ा सा ब्रॉड या नैरो कर सकते हैं। तो इस तरह से अगर बड़ा कोई लिड वगैरह है तो आप इस तरह से ये बड़ी वाली स्पाइक्स को यूज़ कर सकते हैं या फिर सबको फोल्ड भी कर सकते हैं। तो इस तरह से ये चारों जो स्पाइक्स यहाँ पे दी हुई हैं इनको आप फोल्ड कर सकते हैं और ये ट्रे हमारी इस तरह से बाहर भी पूरी निकल जाती है और अंदर भी चली जाती है। ऊपर वाली ट्रे थोड़ी सी छोटी है साइज़ में, यानी कि हाइट कम है उसकी, उसमें भी अलग अलग सेक्शन है। यहाँ पर ये स्पाइक्स दी हुई हैं जिन्हें आप फोल्ड कर सकते हैं और ये साइड में जो है ये स्पून वगैरह के लिए दिया हुआ है और ये भी फोल्डेबल है, इसको आप ओपन भी कर सकते हैं और फोल्ड भी। तो ये दोनों तरफ दिया हुआ है। इसके साथ में इसमें एक कटलरी स्टैंड भी दिया हुआ है, जिसका मैं यूज़ नहीं करती हूँ क्योंकि इतनी ज़्यादा कटलरी घर में नहीं होती है। दोनों तरफ है तो दोनों तरफ मैं लगा देती हूँ। अगर कटलरी नहीं यूज़ हो रही है तो इनके ऊपर आप इस तरह से बर्तन भी रख सकते हैं, जैसे छोटी कटोरियाँ। और हमेशा ध्यान रहे कि बर्तन आपका अपसाइड डाउन रहे ताकि नीचे से जो पानी आए वो इसके अंदर इकट्ठा होकर इसी में ना रह जाए। तो कई बार होता है बर्तन हिल जाते हैं तो थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाता है अगर आप ढंग से नहीं रखेंगे तो इनको आप इस तरह से अपसाइड डाउन रख सकते हैं या इस तरह से खड़ा करके भी रख सकते हैं, बट उसके लिए आप थोड़ा सा सपोर्ट लें इस तरह से, ताकि जो पानी अंदर जाए वो बाहर भी निकले, ये ध्यान रखने की ज़रूरत है इसमें। अगर आपके पास ज़्यादा स्पून नहीं है, एक तरफ ही आपका यूज़ हो रहा है, तो इसको आप फोल्ड करके भी रख सकते हैं या इसके ऊपर आप कोई कटोरियाँ रख सकते हैं। यहाँ पर आप बोथ साइड इस तरह का ये एक बटन देख रहे हैं, तो इनको प्रेस करने से आप ऊपर वाली ट्रे की हाइट कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कई बार क्या होता है, मैंने तो ये ऊपर ही रखी हुई है ट्रे, बट कई बार क्या होता है कि हमारे पास बहुत ज़्यादा हाइट के बर्तन नहीं होते, तो नीचे वाले में भी काफ़ी स्पेस बचता है और ऊपर वाले में भी, तो आप इसकी हाइट को थोड़ा नीचे करके दोनों में ही बड़े कुकर वगैरह रख सकते हैं। तो इस तरह से हाइट एडजस्ट की जा सकती है इसकी। अब जान लेते हैं डिशवॉशर को लोड करते समय किन बातों का हमें ध्यान रखना है। डिशवॉशर को जब भी आप लोड करें तो बर्तन सारे अपसाइड डाउन होने चाहिए, एक के ऊपर एक कोई भी बर्तन नहीं हो, अदरवाइज़ फिर पानी उसके अंदर रुक जाएगा और बर्तन अच्छे से क्लीन नहीं होगा। बट मैंने इतने टाइम पे जो सीखा है, अगर आपके पास बहुत ज़्यादा बर्तन हैं तो आप उनको इस तरह से पैरेलली भी रख सकते हैं। यहाँ पर जो स्पाइक है वो मोटी वाली स्पाइक मैंने ऑन ओपन रखी हैं और उसके अंदर ये बड़े वाले बोल या कुकर मैंने इस तरह से अरेंज किए हैं और बहुत ही अच्छे से ये टेक्निक मेरे लिए काम करती है। एक बार जब आपके बर्तन लोड हो जाएं उसके बाद नेक्स्ट आता है इसमें डिटर्जेंट फिल करना। बस आपको रोज़ डिटर्जेंट ही फिल करना होता है, बाकी की चीज़ें आपको ट्वेंटी डेज़ या थर्टी डेज़ में ही रिफिल करनी होती हैं, जैसे रिंसेट और सॉल्ट। डिशवॉशर में क्लीनिंग के लिए हमें एक किट की ज़रूरत पड़ती है जिसमें सॉल्ट, रिंसेट एंड डिटर्जेंट आता है। मैं फॉर्चून का यूज़ करती हूँ जो मुझे फोर सेवेंटी रुपीज़ का पड़ता है और ये लगभग सिक्सटी वॉश तक काम करता है। बट एक चीज़ यहाँ पर वेरी कर सकती है प्लेस टू प्लेस, वो है आपके एरिया का पानी। अगर आपका एरिया का पानी हार्ड है तो आपको सॉल्ट बीच में फिर डालना पड़ सकता है। जैसे मुझे सॉल्ट बहुत ज़्यादा लगता है क्योंकि देहरादून में जो पानी है वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड है, तो मेरा जो सॉल्ट का कंजप्शन है वो बहुत ज़्यादा है, यानी कि मुझे महीने में दो बार सॉल्ट डालना पड़ता है, यानी कि हंड्रेड रुपीज़ का एक के जी आता है और वो हाफ के जी से थोड़ा सा ज़्यादा मेरा एक बार में जाता है। तो इस तरह से मेरे मुझे एक एक्स्ट्रा पैकेट सॉल्ट का रखना पड़ता है। अदरवाइज जो मेरा डिटर्जेंट और रिंसेट है वो मेरा दो महीने आराम से चलता है, उसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट सॉल्ट का यहाँ पे कंजप्शन थोड़ा सा ज़्यादा है। तो सॉल्ट जब हम फर्स्ट टाइम फिल करते हैं तो हमें पानी डालने की ज़रूरत पड़ती है, उसके साथ हम सॉल्ट डालते हैं। बट जब हमारा डिशवॉशर एक्टिवेट रहता है तब उसमें पानी नीचे ऑलरेडी होता है, तो जस्ट ये फनल जो उसके साथ मिली होती है हमें, इससे हमें ये सॉल्ट इसमें ऐड करना होता है। और जब इसका पानी का लेबल आपका बिल्कुल बाहर आने लगे तब आपको समझ आ जाता है कि इसमें सॉल्ट हमारा पूरा फिल हो गया है। बस इसके बाद आप इस लिड को कवर कर दें और आप थर्टी डेज़ के लिए आराम से अपना डिशवॉशर यूज़ कर सकते हैं। इन केस हार्ड वाटर है तो ये पहले ही आपको इंडिकेशन दे देगा कि सॉल्ट की ज़रूरत है।
सॉल्ट वेंट के बगल में ही यहाँ पर एक जाली आपको दिख जाती है, इसको भी आप रेगुलर बेसिस पे क्लीन करते रहें। ये फ़िल्टर है इसमें, जिसमें जो गंदगी बर्तनों के साथ रह जाती है, वैसे तो बर्तनों को रिंस करके ही डालना चाहिए, बट इन केस कभी जल्दी में हम कोई बर्तन डाल देते हैं, उसमें कुछ गंदगी रहती है तो वो इकट्ठी हो जाती है यहाँ पर। तो उसको आप रेगुलर बेसिस ब्रश की हेल्प से क्लीन करें। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं करी पत्ता, कुछ चिया सीड वगैरह इसमें एक्यूमुलेट हो गए हैं। इस तरह से इस फ़िल्टर को आप रेगुलर बेसिस पे क्लीन करते रहें। इसको आप पहले तो मैं स्टार्टिंग में तीन दिन में कर देती थी, लेकिन अब इसको वीकली बेसिस पे मैं क्लीन करती हूँ। तो इस तरह से ये क्लीन भी रहता है और जो बेड ओडर होती है वो भी नहीं आती है डिश वॉशर से। तो यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं कि डिश वॉशर में बर्तन डालने से पहले हमें क्या करना है। तो मैं तो जब भी थोड़े बहुत बर्तन होते हैं उनको जस्ट इस तरह से पानी के साथ रिंस कर लेती हूँ और फिर इनको डिशवॉशर में लोड कर लेती हूँ। तो इस तरह से एक साथ बर्तन नहीं होते हैं, सिंक भी क्लीन रहता है और एक्स्ट्रा लोड भी नहीं रहता है। तो इस तरह से छोटे छोटे जो बर्तन हमारे इकट्ठे हो जाते हैं उनको आप डिशवॉशर में लोड करते रहें। तो यहाँ पर जस्ट पानी के नीचे मैंने इस तरह से रिंस कर दिया है, बहुत ज़्यादा कुछ भी इसमें नहीं करना होता। उसके बाद इनको इस तरह से अरेंज कर देंगे, जैसे स्पून की जगह पर स्पून लगा दिए और कटोरियाँ इस तरह से अपसाइड डाउन रख दी हैं। बाद में जब आप फाइनल बर्तन आपके इकट्ठे हो जाएं सारे, उस टाइम पे आप इनको रीअरेंज कर सकते हैं। अभी जस्ट मैंने इनको इस तरह से अरेंज कर दिया है और इन बर्तनों को रखने के बाद डिशवॉशर का जो डोर है उसको आप प्रॉपरली बंद नहीं करें, थोड़ा सा खुला रखें ताकि एयर सर्कुलेशन उसमें से होती रहे और स्मेल नहीं आए। तो इस तरह से मैं ये रख के कर देती हूँ। और जब आपका डिशवॉशर फुल्ली लोड हो जाए तो ये देखिए बर्तन आ चुके हैं लंच के बाद और इसके बाद ये डिशवॉशर मेरा फुल हो चुका है। यहाँ पे मेरी कटलरी इतनी ही है आज, तो सेकंड वाला मैंने फोल्ड किया हुआ है। नीचे बर्तन इस तरह से लगे हुए हैं सारे, मैं इस तरह से पैरेलल लगा देती हूँ। जब बर्तन कम होते हैं या कढ़ाई और कुकर कम है तो मैं उनको अपसाइड डाउन रखती हूँ, बट मैं इस तरह से पैरेलल ही रखना पसंद करती हूँ उनको स्पाइक के बीच में अरेंज करके, ताकि वो ईजीली क्लीन हो पाएँ। इसके बाद हमें इनके फ़ैन कहीं पर अटक नहीं रहे इसका ध्यान रखना है। तो एक बार हमें हाथ से इसको रोटेट करके देखना है दोनों फ़ैन को ऊपर और नीचे वाले दोनों फ़ैन अगर अच्छे से चल रहे हैं, उसमें कुछ भी अटक नहीं रहा है, तो इसका मतलब आप डिशवॉशर चलाने के लिए रेडी हैं। इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे डिटर्जेंट। तो डिटर्जेंट यहाँ पे पाउडर फॉर्म में हो सकता है, लिक्विड हो सकता है या फिर टैबलेट। तो टैबलेट में आपको कुछ भी सॉल्ट वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है, उसमें सारी चीज़ें एक साथ होती हैं। बट मैं ये किट यूज़ करती हूँ तो इसमें पहले डिटर्जेंट मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे रिंसेट डालने की ज़रूरत हमें रेगुलर बेस पे नहीं होती है, बट आज इंडिकेशन आ रहा था रिंसेट का, तो मैंने ये इसमें ऐड किया है। तो इसको भी आप इसी तरह से डालें और यहाँ पे जब ये लेबल पे आ जाए बस इतना ही आपको डालना है। ये खुद ब खुद लेबल पर आएगा तो ओवरफ्लो होने लगेगा। बस इतना डाल के आपको ये फ्लैप बंद कर देना है। इसके बाद रिंसेट आपको नेक्स्ट 15 या 20 डेज़ में डालना होगा जब भी आपको इंडिकेशन दिखे। तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं रिंसेट है, ये 500 हंड्रेड है और ये 160 वॉश में ये आपके काम आएगा। तो इतना ये चलता है।
रेगुलर बेसिस पे आपको जस्ट डिशवॉशर लोड करना है और डिटर्जेंट डालना है और आप इस तरह से ऑन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप इसको ऑन करेंगे। यहाँ पर ये इंडिकेटर है, ये अभी भी ब्लिंक हो रहा है, बट जब ये चलने लगेगा तो ये ब्लिंक होना बंद हो जाएगा। इसके बाद मैंने यहाँ से ऑन किया है और अब इसको हम चूज़ करेंगे यहाँ पे इसका सेटिंग। तो ये टर्बो पे है और इसके साथ यहाँ पे एक्स्ट्रा ड्राई भी ऑन है तो वो मैं हटा दूँगी। और ये साइकिल है 59 मिनट्स की, तो ये 59 मिनट्स के लिए मैंने लगा दिया है। इसमें मैंने कोई भी अदर ऑप्शन चूज़ नहीं किया है और अब मैं इसको स्टार्ट कर दूँगी। यहाँ पर कुछ चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं देना पड़ेगा डिशवॉशर में। जैसे एक्स्ट्रा ड्राई से सिर्फ बर्तन ड्राई होते हैं तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, जब आपके बर्तन अच्छे से धुल जाएं, जब यहाँ पे इसमें बीप आता है लास्ट में, जब डिशवॉशर आपका हो जाए, उसके बाद आप डोर को थोड़ा सा ओपन करके छोड़ दें। मैं अधिकतर रात को डिशवॉशर लगाती हूँ तो रात को वो खुद ब खुद इतना टाइम मिल जाता है बर्तनों को कि वो खुद ब खुद ड्राई हो जाते हैं। तो ये देखिए, जब मैं डोर ओपन कर रही हूँ तो ये बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं सारे बर्तन, स्टीम वगैरह कुछ भी नहीं है इसमें। पूरी रात ये बर्तन इसमें थे और मॉर्निंग में अब ये बर्तन आप देख सकते हैं एक एक बर्तन ड्राई है। कभी-कभी कुछ बर्तनों में आपको इस तरह से थोड़ा सा पानी मिल सकता है। ये इस वजह से होता है कई बार अपसाइड डाउन नहीं रखा हुआ है आपने, जैसे उसको किसी बर्तन के सहारे रख दिया और वो फिर थोड़ा सा आगे खिसक गया तो उसमें पानी भर जाता है, तो ये भी आप इजीली क्लीन कर सकते हैं। और ये होता भी हमारी गलती की वजह से ही है, मशीन का इसमें कोई फॉल्ट नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कांच के बर्तन हैं वो एकदम शाइनी हो जाते हैं। स्पेशली मुझे कांच के बर्तन इसमें धोना बहुत पसंद है। स्टील के बर्तन भी बहुत अच्छे से चमकते हैं। ये देखिए आप, स्पैचुला कितने अच्छे से क्लीन हो गया है। और मैं ज़्यादा बर्तनों को रगड़ के नहीं डालती हूँ, बहुत ज़्यादा कभी कोई बर्तन जला हुआ है तो उसको मैं इस तरह से कर देती हूँ। और यहाँ पर ये देखिए इसका ब्लेड वगैरह सब अच्छे से क्लीन हो जाता है। इसको अगर आप अपसाइड डाउन आप रखेंगे ना तो इसमें पानी भर जाता है, तो इसको मुझे इस तरह से खड़ा करके ही रखना पड़ता है। स्टील के ग्लास भी आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से क्लीन हुए हैं। इस तरह से सारे ही बर्तनों की क्लीनिंग बहुत अच्छी इसमें होती है। इस वीडियो में मैंने कोशिश की है अलग-अलग डेज़ की क्लिप्स ऐड करने की, ताकि आपको एक रियल पिक्चर मिल पाए, क्योंकि हर दिन मैंने कुछ ना कुछ सीखा है डिशवॉशर को यूज़ करते हुए। स्टार्टिंग के कुछ दिनों में मुझसे बहुत सारी गलतियां भी हुई हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर भी करूंगी। यहाँ पर जो बर्तन हैं वो काफ़ी क्लीन निकलते हैं, ड्राई रहते हैं, बट आप इनको रखते टाइम ध्यान रखें क्योंकि ये एक मशीन ही है, जिस तरह से आप इसको काम करने को बोलेंगे या उसी तरह काम करेगी। तो अगर मशीन में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आ रही है, आपके बर्तन साफ़ नहीं धुल रहे हैं या उसमें कुछ स्पॉट्स दिखाई दे रहे हैं आपको, तो आप उसके कॉज को जानने की कोशिश करें कि क्या चीज़ इसमें हम लोग ऐसा कर रहे हैं जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि वो मशीन है वो आपको इंडिकेशन दे सकती है कि इसमें ये प्रॉब्लम है, आप उसको समझ के उसको रिजॉल्व करें तो आपको इस तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी। जैसे मेरे एरिया में हार्ड वाटर था तो मुझे स्टार्टिंग में बताया गया था कि इसमें सॉल्ट एक बार आपको डालना है, फिर मंथ के एंड में आपको दोबारा सॉल्ट डालना है। तो मैं स्टार्टिंग में ऐसे ही कर रही थी, कुछ दिन तो बर्तन साफ धुल रहे थे, उसके बाद बर्तनों में धब्बे आने शुरू हो गए। मैं समझ नहीं पा रही थी कि ये क्या प्रॉब्लम है। इस मशीन मुझे इंडिकेशन भी दे रही थी बट मैं उसको समझ नहीं पा रही थी स्टार्टिंग में।
तो मैंने इसका जो ऐप है वो डाउनलोड किया। ऐप डाउनलोड करने की वजह से मुझे काफ़ी हेल्प हुई, क्योंकि ऐप में उसका नोटिफिकेशन आ रहा था कि इसमें सॉल्ट कम है या इसमें रिंसेट ऐड करने का टाइम है, तो उसकी वजह से मैं सीख पाई कि किस तरह से किस टाइम पे मुझे इसमें ऐड करना है। तो अगर आपके एरिया का वाटर काफ़ी हार्ड है तो आप ध्यान रखें कि सॉल्ट उसमें काफ़ी ज़्यादा जाने वाला है। तो इस तरह से छोटी छोटी चीज़ों का अगर हम ध्यान रखेंगे तो डिशवॉशर एक बहुत ही अच्छी मशीन आपके लिए हो सकती है। अगर इसके फ़ायदों की बात करें तो मुझे तो एक जो फ़ायदा लगता है वो तो ये कि इसमें डिपेंडेंसी हमारी कम हो गई है बिल्कुल मेड के ऊपर। साथ ही रात को अगर आप अपना किचन क्लीन करना चाहते हैं तो क्लीन करने के बाद आपके बर्तन वेट करते हैं मेड का, वो आपको नहीं करना पड़ेगा क्योंकि डिशवॉशर आपको रात को भी लगा सकते हैं। आपको जब टाइम है तब आप डिशवॉशर अपना लोड कर सकते हैं। इसके साथ ही बर्तन इतने ड्राई होके निकलते हैं कि आपको उनको पोंछने की ज़रूरत नहीं है, स्पॉटलेस होते हैं, तो आप डायरेक्टली उनको अपनी सेल्फ पर रख सकते हैं। अब कुछ क्लिप मैं आपके साथ वो शेयर कर रही हूँ जिनसे मैंने काफ़ी सारी चीज़ें सीखी, जैसे ग्लास बॉटल, ये ऑरिगेनो वगैरह की जो बॉटल आती हैं ग्लास की भी आती हैं, प्लास्टिक की भी आती हैं, तो इनको मैं रीयूज़ करती हूँ। तो इनको मैंने डिश वॉशर में दोनों को ही धोने डाला, ये बाय मिस्टेक ही हुआ, बट आप देख सकते हैं जो प्लास्टिक वाली बॉटल है वो किस तरह से चिपक गई है। तो आप कभी भी इसमें इस तरह का प्लास्टिक नहीं यूज़ करें जो फूड ग्रेड प्लास्टिक नहीं है या फिर जो हीट रेजिस्टेंट नहीं है, तो उस तरह का प्लास्टिक इसमें इस तरह से मेल्ट हो जाएगा। इसके साथ ही वुडन स्पैचुला वगैरह मैं डालती हूँ, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है अभी तक, लेकिन टाइम के साथ साथ ये प्रॉब्लम करेगा क्योंकि यहाँ पर जो मैं ये आपको बेलन दिखा रही हूँ इसमें ये छोटा सा क्रैक जो देख रहे हैं आप, छोटा नहीं है एक्चुअली अब काफ़ी बढ़ गया है ये, तो ये स्टार्टिंग में नहीं हुआ क्योंकि छः महीने से मैं कर रही हूँ, अभी ये क्रैक आना शुरू हुआ है। तो अगर आप अवॉइड कर सकते हैं वुडन के चीज़ों को तो आप अवॉइड करें, क्योंकि वुडन की चीज़ों में इस तरह से थोड़े टाइम बाद वो टूट सकते हैं या फिर उनमें क्रैक्स वगैरह आ सकते हैं। तो इस तरह छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जिनका आप ध्यान रखें। आयरन वगैरह के बर्तन इसमें नहीं डालें, वो डिस्कलरेशन का प्रॉब्लम उसमें हो जाता है। तो ये था मेरा सिक्स मंथ यूज़ करने के बाद डिश वॉशर के बारे में एक पर्सनल ओपिनियन। ये डिफरेंट हो सकता है पर्सन टू पर्सन क्योंकि सबकी यूटिलिटी अलग अलग होती है। मुझे बर्तन धोना बिल्कुल पसंद नहीं है तो मेरे लिए तो ये मशीन एक ब्लेसिंग की तरह है। तो अगर आप डिशवॉशर लेना चाहते हैं और आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा हो, आपको पसंद आया हो। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching.